नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पे। आज मैं आप लोग के साथ हेयर highlighting का वीडियो शेयर करने वाली हूँ। मैंने अपने चैनल पे एक वीडियो ऑलरेडी डाला हुआ है हेयर हाईलाइट से रिलेटेड, तो आप मेरे चैनल को चेकआउट कर सकते हैं। मैं parlour से रिलेटेड बहुत सारे वीडियोस अपने चैनल पे डाल चुकी हूँ जो आप लोग के लिए हेल्पफुल हो सकते हैं, तो प्लीज़ चैनल को एक बार सर्च ज़रूर करिएगा। आज जो मैं हाईलाइट करने वाली हूँ इसके लिए मैंने यहाँ पे लिया है स्ट्रीक्स का ब्लॉन्ड पाउडर। डेवलपर मैंने लिया है लॉरियल का 40 वॉल्यूम का। आपको इस तरीके का बाउल और जो ब्रश होता है वो लगेगा, और मैं यूज़ करने वाली हूँ यहाँ पे कैप वाला मेथड। तो इसके लिए इस तरीके का कैप आपको मिल जाता है, यह highlighting कैप कहलाता है, आपको मार्केट में बहुत आसानी से मिल जाएगा। इस तरीके का एक टूल भी मिलता है उसके साथ। और मैंने यहाँ पे जो कलर लिया है ये है लॉरियल मजरल का और इसका नंबर है 8.31। मेरे क्लाइंट के हेयर्स पे पहले कोई भी कलर नहीं लगा हुआ था, इनके हेयर्स बिल्कुल वर्जिन थे, तो बहुत जल्दी कलर्स आ गए थे। वर्जिन हेयर मतलब होता है जिस हेयर पे कोई भी कलर पहले न लगाया गया हो। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको जो ब्लॉन्ड पाउडर है उसे ले लेना है। यहाँ पे मैंने थ्री एंड हाफ स्पून लिया था। स्टिक्स का ब्लॉन्डर पाउडर मुझे काफ़ी पसंद है, आप चाहें तो वेला का भी ले सकते हैं, लॉरियल का मिलता है और भी ब्रांड्स में अवेलेबल है, लेकिन जो स्ट्रीक्स का है वो मुझे पर्सनली काफ़ी पसंद है। तो आपको इस तरीके से एक बाउल में ब्लॉन्डर पाउडर निकाल लेना है। नेक्स्ट हम यहाँ पे ऐड करेंगे डेवलपर। यहाँ पे जो मैंने डेवलपर लिया है ये है लॉरियल का 40 वॉल्यूम। जितना आपने ब्लॉन्डर पाउडर लिया है उतना ही आपको डेवलपर लेना है। इसके बाद मैं ऐड करूँगी लॉरियल मजरल का 8.31। ये ट्यूब कलर है। जो मेरे क्लाइंट को डिज़ायर्ड कलर चाहिए था वो इन तीनों के मिक्सचर से बहुत अच्छे से आ गया था। आप चाहें तो प्री लाइटनिंग भी कर सकते हैं, उसके बाद आप चाहें तो ये वाला कलर लगा सकते हैं। मैं आप लोग के साथ जल्द एक वीडियो शेयर करूंगी जिस पे मैं आप लोग को प्री लाइटनिंग करके कलर डिपॉजिट करना बताऊंगी, तो मेरे चैनल के साथ बने रहिएगा। आज मैंने आप लोग को ब्लॉन्ड पाउडर, डेवलपर और ट्यूब कलर को एक साथ मिक्स करके highlighting करना बताया है। ये भी एक तरीका है और बहुत ज़्यादा यूज़ होता है। इससे आपका टाइम भी बच जाता है और जो डिज़ायर्ड हमें कलर चाहिए होता है ना वो भी काफ़ी अच्छे से आ जाता है। तो बस आपको इस तरीके से अच्छे से मिक्स करना है। मिक्स करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, बिल्कुल टाइम लेके अच्छे से मिक्स करिए। नेक्स्ट आपको इस तरीके से कैप को लगा लेना है।
और फिर जो इसके साथ टूल्स दिया गया है ना, उससे आपको हेयर्स को इस तरीके से निकालना है। आप ध्यान से देखिए, इस तरीके से आपको हेयर्स को निकालना है। आपको जितने भी हेयर्स को हाईलाइट करना है ना, इसी तरीके से उन्हें निकालना है। आप ध्यान से देखिए, वीडियो को अगर आप ध्यान से देखेंगे तो आप बहुत आसानी से highlighting सीख जाएंगे। तो वीडियो को लास्ट तक ध्यान से देखिए। इस तरीके से आपको हेयर्स को निकालते जाना है। ये कैप और ये जो टूल है ना, ये एक साथ मिलता है, आपको सेपरेटली लेने की ज़रूरत नहीं है और बहुत कॉस्टली भी नहीं होता है। मैंने अपने होम टाउन से ही लिया था और ये मुझे लगभग 250 समथिंग में मिल गया था। तो बहुत ज़्यादा कॉस्टली भी नहीं है और आसानी से हो जाता है। आप अगर चाहें ना तो डायरेक्टली ट्यूब से भी highlighting कर सकते हैं। इसके पहले का जो वीडियो है ना, मैंने उस पर ट्यूब से highlighting ही आप लोग को बताया है। लेकिन इनको जो कलर चाहिए था, मतलब ये जो मेरी क्लाइंट है इनको जो कलर चाहिए था ये गोल्डन ब्लॉन्ड चाहिए था। इसके लिए मैंने तीनों को मिक्स कर दिया और इनको डिज़ायर्ड रिज़ल्ट मिल गया। तो आप दोनों ही तरीके से कर सकते हैं। आपका जो क्लाइंट है वो कौन सा कलर चाहता है ये उस पर डिपेंड करता है कि आप कौन सा मेथड यूज़ कर रहे हैं। अगर आप प्री लाइटनिंग करते हैं उसके बाद कलर डिपॉजिट करते हैं, उससे भी काफ़ी अच्छे से हो जाता है। और अगर आप ये वाला मेथड यूज़ करते हैं इससे भी highlighting हो जाती है। तो आप जितना चाहें मेथड यूज़ कर सकते हैं, रिज़ल्ट अच्छा आना चाहिए बस। दोस्तों, अगर आप ऑनलाइन parlour का कोर्स करना चाहते हैं तो मेरे वीडियोस देख के बिल्कुल कर सकते हैं। मैं इसी तरीके के वीडियोस डालती रहती हूँ, parlour से रिलेटेड, makeup के, हेयर स्टाइल के बहुत सारे ऐसे वीडियोस हैं मेरे चैनल पे जो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल हो सकते हैं। तो वीडियोस देखिए और अगर आपको कोई डाउट होता है तो आप comment सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं, मैं उनका रिप्लाई ज़रूर करूँगी। अब देखिए, इनके टॉप में जितना भी highlighting का हेयर हमें निकालना था वो मैंने निकाल लिया है। अब हम यहाँ पे कलर डिपॉजिट करेंगे। तो आपको बस सिंपल वे में कलर को लगा देना है। इसमें कोई भी रूल्स रेगुलेशंस नहीं है कि आपको इस तरीके से लगाना है, बस पूरे हेयर्स पे अच्छे से कलर्स लगना चाहिए। मैंने कहा था ना, बहुत ही सिंपल वे में हो जाएगा और बहुत ईजी मेथड है। तो इस तरीके से आप अपने क्लाइंट को highlighting दे सकते हैं, उन्हें काफ़ी पसंद आएगा।
मेरे क्लाइंट के ऊपर के बालों को हाईलाइट करने के लिए मैंने कैप वाला मेथड यूज़ किया है और नीचे के जो बाल हैं उसे हाईलाइट करने के लिए मैंने एक डिफरेंट तरीका यूज़ किया है। तो वीडियो में लास्ट तक अगर आप बने रहते हैं तो वो वाला मेथड भी अच्छे से सीख जाएंगे। कलर लगाते वक्त आपको बिल्कुल कंजूसी नहीं करना है, पूरे बालों पे अच्छे से कलर को लगाना है, कोई भी हेयर्स छूटना नहीं चाहिए, नहीं तो वो अच्छा नहीं लगेगा। तो जिस तरीके से आप देख सकते हैं मैं लगा रही हूँ, अच्छे से आपको इसी तरीके से पूरे बालों पे लगा लेना है। मैंने यहाँ पे ग्लव्स वेयर नहीं किया है, लेकिन अगर आप बिगिनर हैं तो आप बिल्कुल ग्लव्स लगाइए, क्योंकि ये सब जो है वो केमिकल ट्रीटमेंट्स होते हैं और आपके जो हाथ हैं वो इससे ख़राब हो सकते हैं, स्किन इरिटेशन हो सकती है, जलन हो सकती है, तो आप ग्लव्स ज़रूर वेयर करें। यहाँ पे आप देख सकते हैं इनका जो कलर है वो अच्छे से पूरे बालों पे लग गया है। इसके बाद आपको एल्यूमिनियम फॉइल से इसे अच्छे से कवर कर देना है। इस तरीके से आप देख सकते हैं। एल्यूमिनियम फॉइल से क्या होगा, हीट प्रोड्यूस होगा और उससे जो कलर है वो काफ़ी अच्छे से इनके हेयर्स पे चढ़ जाएगा। तो बस आपको इस तरीके से अच्छे से कवर कर देना है। अब हम नीचे के बालों पे Highlights करेंगे। मैंने अपने क्लाइंट से पहले ही पूछ लिया था कि उन्हें किस तरीके से Highlights चाहिए था। तो सबसे पहले आपको हेयर्स को इस तरीके से छोटे-छोटे पोर्शंस में डिवाइड कर लेना है। एल्यूमिनियम फॉइल ले लेना है और इस तरीके से आपको नीचे नीचे ही कलर्स को डिपॉजिट करना है। अच्छे से इमल्सिफाई कर दें। हर एक हेयर्स पे कलर लगना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, नहीं तो जो रिज़ल्ट है वो अच्छा नहीं आएगा। अगर आपके parlour में ऐसे क्लाइंट्स आते हैं जिन्हें सिर्फ नीचे नीचे ही Highlights चाहिए तो आप इस तरीके से कर सकते हैं। बहुत अच्छा लगता है, रिज़ल्ट बहुत अच्छा आया था, आप आगे देखेंगे। और ये बहुत इजी वे है, मतलब इसमें ज़्यादा कोई प्रॉब्लम नहीं होती है, ना आपको बहुत ज़्यादा टेक्निक यूज़ करने की ज़रूरत है। बहुत इजी वे है और बहुत अच्छे से Highlights हो जाते हैं। तो आप अपने क्लाइंट को इस तरीके से Highlights दे सकते हैं। तो बस आपको इस तरीके से फोल्ड कर देना है एल्यूमिनियम फॉइल को। नेक्स्ट आपको इसी तरीके से थोड़े-थोड़े पोर्शंस लेने हैं और उनमें कलर्स डिपॉजिट करते जाना है।
Hair highlights करते वक्त हम एल्यूमिनियम फॉइल का यूज़ करते हैं। एल्यूमिनियम फॉइल जो होता है वो हीट प्रोड्यूस करता है, जिससे highlighting का जो कलर होता है वो काफ़ी अच्छा आता है। ज़्यादातर ठंड के मौसम में गर्मी ना होने की वजह से highlighting में थोड़ी प्रॉब्लम आती है, तो आप क्या करें, पहले एल्यूमिनियम फॉइल लगा दें। अगर उससे भी कलर अच्छे से नहीं आ रहा है तो आप थोड़ा सा ड्रायर से उसे हीट दे दें, इससे कलर काफ़ी अच्छे से आ जाता है और जो highlighting का लुक है वो काफ़ी एडवांस लगता है। आप अपने क्लाइंट को सजेस्ट करें कि वो कलर प्रोटेक्ट करने वाले जो शैम्पूज़ होते हैं उन्हें यूज़ करें। लॉरियल में मिल जाएगा, वेला में मिल जाएगा, बहुत सारे ऐसे ब्रांड्स हैं जो कलर प्रोटेक्टिंग शैम्पूज़ बनाते हैं, उन्हें यूज़ करें। सल्फेट फ्री शैम्पू यूज़ करें और बहुत ज़्यादा हेयर वॉश ना करें, क्योंकि अगर बहुत ज़्यादा हेयर वॉश करेंगे तो जो highlighting का कलर होता है वो धीरे धीरे फेड हो जाता है। तो ये कुछ कुछ बातें हैं जो आपको अपने क्लाइंट को बतानी है अगर वो आपको आपके पास hair highlights करवा रहे हैं तो। अब देखिए, जब तक मैं नीचे पे आ, कलर लगा रही थी, ऊपर का इनका जो highlights था वो हो गया था, तो मैंने ऊपर के जो भी हेयर्स थे उन्हें वॉश करवा दिया था। आप देख सकते हैं इनका जो कलर है वो कितना प्यारा आया है। इनको जैसा चाहिए था बिल्कुल वैसा उनको कलर मिला था। तो ऊपर के हेयर्स पे हो गए थे कलर्स, तो मैंने उसे वॉश करवा दिया। जब भी आप highlights करें ना तो चेक ज़रूर किया करें, क्योंकि पहले के जो हेयर्स हमने कलर लगाया हुआ था ना वो highlights पहले हो जाते हैं, तो इसलिए चेकिंग बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इनके हेयर्स पे बहुत जल्दी कलर आ गया था क्योंकि इनके हेयर वर्जिन थे और इन पे पहले कोई भी कलर नहीं लगा हुआ था। अच्छे से आपको वॉश करना है, कोई सी भी रेसिडुअल नहीं रहना चाहिए। अभी तो मैंने पानी से ही वॉश किया था, लास्ट में पूरे जब हेयर्स के highlights हो गए थे तो एक बार मैंने शैम्पू कर लिया था। अब देखिए नीचे के बालों पे भी इनके highlights हो गए हैं। इनके बालों पे ना बहुत जल्दी कलर आ गया था, बहुत जल्दी। आप देख सकते हैं जो डिज़ायर्ड गोल्डन ब्लॉन्ड कलर होता है ना वो इनको बिल्कुल मतलब मिल गया था, इनको बहुत ज़्यादा पसंद आया था इनके highlights. तो नीचे के बालों पे भी मैंने अच्छे से पहले पानी से वॉश किया था, उसके बाद शैम्पू कर दिया था। हेयर्स को आपको अच्छे से वॉश करना है। मैंने सल्फेट फ्री शैम्पू इनका यूज़ किया था। आप भी अपने क्लाइंट को बिल्कुल सजेस्ट करिएगा कि सल्फेट फ्री शैम्पू ही यूज़ करें। इसके बाद बालों को आपको बहुत अच्छे से ड्राई कर लेना है और फिर सीरम अप्लाई कर देना है। आप चाहें तो बालों को स्ट्रेट भी कर सकते हैं या फिर कर्ल भी कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे सिर्फ ड्राई कर दिया था और आप रिज़ल्ट देख सकते हैं। लास्ट में मैंने सीरम अप्लाई किया था। ये स्ट्रीक्स का हेयर सीरम है, काफ़ी अच्छा सीरम है और बहुत अफोर्डेबल रेंज का है। तो बस आपको इस तरीके से पूरे हेयर्स पे हल्का हल्का सा सीरम को अप्लाई कर देना है।
आप देख सकते हैं इनका फाइनल रिज़ल्ट। इन्हें काफ़ी पसंद आया था इनका Highlights, मुझे भी बेहद पसंद आया था। I hope कि आप लोगों को भी पसंद आए। अगर आज का वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहा हो तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और comment करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। चैनल के साथ बने रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और उसके बाजू में जो bell button है उसे हिट कर दीजिएगा ताकि मेरे जो नए वीडियोस हैं ना उनके notifications आप तक पहुंचते रहें। तब तक दोस्तों अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए, बाय बाय।